Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे A.G. Gardiner के essay On Superstitions के बारे में। अल्फ्रेड जॉर्ज Gardiner एक इंग्लिश जर्नलिस्ट, एडिटर और ऑथर थे। उनके एसेज जो उन्होंने अल्फा ऑफ द प्लफ के नाम से लिखे, हाईली रिगार्डेड है। सुपरस्टिशन यानी अंधविश्वास। तो प्रेजेंट एसे में Gardiner मॉडर्न एज में भी अंधविश्वास की व्यापकता के बारे में बात करते हैं। एसे की शुरुआत में Gardiner नंबर 13 से रिलेटेड अंधविश्वासी बिलीफ के बारे में बताते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Gardiner कहते हैं कि ये निश्चित है कि अगर किसी 13 नंबर की गली में मर्डर होता है या किसी घर का नंबर 13 है तो वो अननोटिस्ड नहीं होता, जबकि ऐसा नहीं है कि सारे मर्डर्स 13 नंबर के घर में ही होते हैं। और ये भी नहीं कहा जा सकता कि दुनिया अंधविश्वास में बिलीव करती है। ये मात्र एक चाइल्डिश फॉली है, मूर्खता है। लेकिन हम में से कुछ 13 नंबर का घर लेने से मना कर देंगे या 13 नंबर की टेबल पर डिनर के इनविटेशन को ठुकरा देंगे, और वहीं अगर 11 नंबर का कोई घर मिल जाए तो बहुत खुश होंगे। हम मानने को तैयार नहीं, पर कहीं ना कहीं हम अंधविश्वास पर विश्वास करते हैं और ये एग्जिस्ट करता है। इसके कई प्रत्यक्ष उदाहरण हैं। लंदन में कई गलियां हैं, लेकिन वहां 13 नंबर का कोई घर देखने को नहीं मिलता और हॉस्पिटल में भी 13 नंबर का बेड मिलना बहुत रेयर है। इसके बाद Gardiner एक किस्सा सुनाते हैं कि एक आदमी जो कि युद्ध में बुरी तरह से घायल हो गया था, जिसके बचने की कोई उम्मीद नहीं थी, लेकिन फिर वो धीरे-धीरे ठीक होने लगा और फिर उसके नाक पर एक पिंपल उगा और सबको लगा कि वो बच गया। लेकिन जब उस आदमी को पता चला कि वो 13 नंबर के बेड पर है तो उसकी मानसिक स्थिति कुछ ऐसी हो गई कि वो मर गया। अब ऑथर अपनी बात करते हैं कि वो श्योर नहीं है कि इन सुपरस्टिशन से उन्हें कोई हानि नहीं होगी, लेकिन ये सच है कि लंदन की 13 नंबर की बसों में वो अक्सर यात्रा करते हैं और उनके साथ कभी कोई बुरी घटना नहीं हुई। उल्टे उन्हें उन बसों में ज़्यादा अच्छा कंफर्ट मिलता है, उनके साथ ज़्यादा अच्छा व्यवहार होता है, ज़्यादा सुविधाएं मिलती है। और अगर ऑथर के हाथ में हो तो वो कभी उसका नंबर नहीं बदलेंगे। लेकिन फिर कुछ ऐसी परिस्थितियां भी हैं कि जिन्हें एग्जामिन करने में ऑथर को मुश्किल होती है, क्योंकि वो तार्किक है। जैसे किसी घर के सहारे सीढ़ी कभी नहीं दिखती और उसके नीचे चलने के बजाय उसके चारों ओर चलने की नसीहत दी जाती है।
तो ऐसा इसलिए भी हो सकता है क्योंकि जो इंसान टॉप पर खड़ा हो शायद वो कुछ गलती से गिरा दे, या तो वो मिर्गी का रोगी हो सकता है जिसे दौरा हमेशा गलत जगह और गलत समय पर आता हो और वो खुद ही गिर जाए। तो ये मात्र सेफ्टी के नज़रिए से है to walk around the ladder. और इसी तरह से ज्यूइश के लिए पोर्क धार्मिक दृष्टि से इसलिए अशुद्ध है क्योंकि ईस्टर्न क्लाइमेट्स में ये फिजिकली अनक्लीन होता है। आगे Gardiner कहते हैं कि ये Superstitions पुराने धर्मों के पार्ट थे और जब साइंस ने यूनिवर्स के लॉज को रिवील किया तो ये सब डिसइनहेरिट हो गए। जब मनुष्य को नेचर के बारे में नहीं पता था तो अगर कुछ भी होता तो वो इसे अपने भाग्य से जोड़ लेता, या तो वो बादलों में हलचल हो या पक्षियों के उड़ने में, तो वो इन सब चीज़ों को लेकर हमेशा अंधविश्वासी हो जाता था। जैसे हम थुसीडाइडिस के युद्ध के बारे में पढ़ सकते हैं जिसे किसी पूर्व संकेत के कारण रोक दिया गया और अंत में यह युद्ध हारा गया। इसके अलावे जब पैम्पी को लगा कि रोमन्स कैटो को दंडाधिकारी चुन लेंगे तो उसने यह कह दिया कि उसने थंडर यानी बिजली चमकने की आवाज़ सुनी, जिसके बाद रोमन्स कोई कार्य संपादित नहीं करते थे। अलेक्जेंडर ने भी खुद को फॉर्च्यून टेलर से ऐसे घेरे रखा जैसे कोई राजा मिनिस्टर से घिरा रहता हो। यहाँ तक कि सीजर ने और सिसेरो ने भी अपने भाग्य को पूर्व सूचना और ओमेन्स के हाथों सौंप दिया। सिसेरो को कौवों के कारण जान गंवानी पड़ी। जब वो बैटलफील्ड से भाग रहा था तो समुद्र में कुछ कौवों ने उसे घेर लिया और उसने ऐसी परिस्थिति को अपने विरुद्ध मानकर वापस किनारे पर चला गया और वहां मारा गया। तो इस तरह से कई सारे एग्जाम्पल्स देकर Gardiner हमें और प्रैक्टिकल होना चाहिए ऐसा कहते हैं। वो बताते हैं कि ये सारे बिलीफ्स पुराने और अंधविश्वासी हैं और ये धीरे-धीरे खत्म भी हो रहे हैं। अंधविश्वास से तब तक नहीं बचा जा सकता जब तक हमें प्रकृति के बारे में सब कुछ नहीं पता हो। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.